नमस्कार आप देख रहें अपना बिहार मैं हूँ आपके साथ विभाव पाध्याए बिहार में अपर मुख्य सचु केके पाठक सिक्षा विवस्था में सुधार को लेकर कई बड़े और कड़े फैसले ले रहे हैं स्कुलों की टाइमिंग से लेकर सिक्षिकों की भूमिका तक जिस से लेकर सडक से सदन तक हंगामा मचा है केके पाठक को लेकर विपक्ष लगतार हमलावर है केके पाठक के फैसले से विपक्ष नाराजे और कारवाई की मांग पर अड़ा है हालाकि सियम नितीश कुमार केके पाठक के फैसले के साथ नजर आ रहे हैं और आरोपों को दरकिनार कर नितीश कुमार सदन में उनके पक्ष में खड़े होकर ये कैते नजर आए कि इमानदार अधिकारी पर कारवाई नहीं करते हैं जो इधर उधर करेगा उस पर ही कारवाई होगी वो एक इमानदार अधिकारी है और ऐसे में सवाल है कि सिक्षा विवस्था में सुधार को लेकर केके पाठक के फैसले से विपक्ष आखिर नाराज क्यों है सवाल ये भी कि बैयार में सिक्षा की बेहतरी है जरूरी या पाठक को हटाना है जरूरी ये सुर्फ एक दिन पहले यानि बुद्धवार का बयान है विपक्ष के तमाम आरोपों और हमलों के बावजूद मुख्यमंत्री निदीश कुमार शिक्षा विभाग के ACS केके पाठक के साथ खड़े दिखे मुख्य मंत्री ने सदन में जो बात केके पाठक के लिए कही वो शायद ही किसी अधिकारी के लिए किसी मुख्य मंत्री ने कभी इस तरह से कही होगी बावजूद इसके केके पाठक अपनी जिद पर अड़े हुए हैं स्कूल की टाइमिंग को लेकर सीम और शिक्षा मंत्री के आदेश के बाद भी केके पाठक पीछे हटने को तयार नहीं केके पाठक ने एक बार फिर सभी DEO और DPO के साथ किये वीसी में कहा कि हर हाल में स्कूल सुभा 9 से 5 ही चलेगा सुभा 8 बजे निरिक्षी पदाधिकारी स्कूल पहुँच जाए और 9 बजे तक स्कूल नहीं पहुँचने पर शिक्षकों पर तुरंत आक्षिन ले उनको अनुपस्थत मानते हुए वेतन कटोती की कार्रवाई करे बुद्वार की तरह गुरुवार को भी विधान सभा के अंदर और बाहर विपक्ष ने हंगामा किया विपक्षी विधायकों ने आरोप लगाया कि केके पाठक सी एम का आदेश पलट रही है विधान सभा में केके पाठक पर कार्रवाई को लेकर विपक्ष के हंगामे का जवाब देते हुए सिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने फिर एक बार साफ किया कि स्कूल की टाइमिंग दस से चार ही रहेगी सरकार उसको जरूर देखेगी और मुख्य मंत्री की जो इस सदन में घोशना है सरकार उसका अनुपालन सुनिश्चित करेगी जबकि बीजेपी विधायक नीरज बबलू ने कहा कि सीएम ने जो कहा है वही आदेश है जो अधिकारी नहीं मानेंगे उन पर कारवाई होगी सवाल है कि सरकार जब केके पाठक के साथ खड़ी है खुद निदीश कुमार केके पाठक की तारीव करते हैं फिर केके पाठक क्यों अपनी जिद पर अड़े हुए है पाठक किसी की सुनते क्यों नहीं न्यूज 18 के लिए पटना से रजणीश के साथ शैलेंद्र और अमित के रिपोर्ट अब जानिये कि केके पाठक के फैसले से आकिर ये नाराज़गी क्यों है जिस पर विपक्ष इसकदर उखड़ा हुआ है बार-बार होहंगामा देखने को मिल रहा है सिक्षा की बहतरी जरूरी है या केके पाठक को हटाना जरूरी है तो ये भी जानते चलिए केके पाठक सिक्षा विभाग के ACS है आपर मुख्य सची हुए है वो केके पाठक सिक्षा विवस्ता को सुधारने में लगतार जुड़े हुए है इसके लिए केके पाठक जो है कड़े और बड़े फैसले लेते हुए आपको लगता आप नजर भी आ रहे होंगे जिसमें से एक फैसला और एक बड़ा फैसला जो है उनकी तरब से सुबह नौबजे से ले करके शाम के पाँच बजे तक स्कूलर के संचालन को ले कर रहा सिक्षक इस आदेश का विरोध कर रही है विपक्ष को पता है कि बयार में करीब पौने 6 लाक सिक्षक है जो लोग सभाद चुनाओ नजदीक है और ऐसे में ये इनके लिए बड़ा वोट बैंक हो सकता है लोग सभाद चुनाओ के मद्दे नज़र विपक्ष खुद को सिक्षकों का हिमायती बताने में लगा हुआ है सिक्षकों के पक्ष में खड़े होने पर वोट मिल जाएगा ये बार-बार कही जाती है और अब ये भी देखते चलिए कि केके पाठ्थक के बड़े फैसले क्या है तो केके पाठ्थक जो है वो सिक्षा विभाग के ACS है यानि कि आपर मुख्य सच्य में और उनके तरब से बड़ी जिम्मेदारी जो है निभाई जाती है इसके साथी साथ सिक्षा विवस्था को सुधारने में केके पाठ्थक की भूमी का जो है वो बड़ी और महती हो जाती है वो बड़े फैसले लेते हैं इसके लिए पाठ्थक कड़े फैसले लेने के लिए जग जायर है उनके बारे में अगर कोई जानता है तो यह जानता है कि वो फैसले जो लेते हैं वो कड़े लेते हैं फैसला जिसमें स्कूल को सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक चलाने का फैसला शामिल है उनके इन बड़े फैसलों में एक बड़ा फैसला जिसका विरोध किया जा रहा है और सिक्षक इसी आदेश का विरोध कर रहा है। कर रहा है कि भाई ACS के के पाठ्षक को हटाईए उनके खिलाफ कार रवाई कीजे। स्कूल से गायब रहने वाले सिक्षकों पर शिकंजा जो है वो लगतार कसा जा रहा है। बताईए कि क्या ACS के के पाठ्षक को लेकर जो जिच है जो रार है वो अब थमती नजर आ रही है। क्या बातशीत का दौर शुरू हुआ है उनसे ये क्लेरिफिकेशन लिये जा रहे हैं कि आखिर क्या वज़व है कि मुख्यमंत्री एक बात कहते हैं और ACS के के पाठ्षक दूसरी बात। तो हमारे सयोगी हमारे साथ जोड़ेंग लिए जरा उसे पहले जिन फैसलों को लेकर आखिर ये बावाल क्यों मचा है क्यों विपक्ष बार बार ये कहता है कि भई ACS के के पाठ्षक को हटा दीजिए लेकिन उनके फैसले क्या है जो कि आमूल चूल परिवर्तन लेकर आए हैं देखे बच्चों को जमीन पर बिठा कर पढ़ाया जाता था तो इस फैसली को केके पाठ्षक ने कहा कि भाई ये हटाना होगा बच्चों को बेहतर विवस्थाएं देनी होंगी स्कूल से गायब रहने वाले सिक्षकों पर शिकंजा कसना होगा क्योंकि भाई दाय तु प्रतिन्युक्ति पर भी उन्होंने रोक लगा दी नए सिक्षकों को पहले आपको आना होगा गाओ में गाओ में आईए बच्चों को पढ़ाई और फिर उसके बाद आपका पदर सापन कहीं और होगा विकास कोश में जमारास की जो है वो स्कूल में ही खर्च की जाएगी यानि कि पढ़ाई में बेहतरी के लिए इस राशी को खर्च करना होगा ये बड़े फैसलों में और क्या बदलाव लेकर आए एसी इस केके पाठ्चक वो और केके पाठ्चक को लेकर विपक्ष क्यों कारवाई की मांग कर रहा है क्यों इस बात पर वो अड़ा हुआ है कि म ुमात की ऊबांढ़ी जो है उनका जो स्टेंड है बच्यों को पढ़ानी के लिए सिक्षा को बेहतरी के लिए वह जगजाहिर है सभी जानते हैं कि वो बहतर कर रहे है हमारे वस दान जानकारी के साथ जूड़ कैजिश केके पाठ्च की कार्यशेली से हम सब वाकिफ हैं के पाठ्षक के ACS बनने के बाद क्या बदलाव सिक्षा के शेत्र में आया बिहार में सिक्षकों के स्कूल पहुँचने में कितना बदलाव आया ये सब जानते इसके बावजूद विपक शाकित कारवाई की बाद पर क्यों अड़ा है जिस प्रकार से काम कर रहे हैं उनके काम करने का तौर तरीका है उससे शिक्षक वाकित हैं और इससे किसी को कोई आपत्ती नहीं है आपत्ती सिर्फ इस बास से है कि जहां मुख्यमंत्री नितिश कुमार सदन में कह रहे हैं कि दस से चार स्कूल का समय होगा उसके बाद समय प चल गया है कि अब ये मुद्दा राजनिती ब्याया है और राजनितिक मुद्दा को अब कहीं ने कहीं शिक्षकों को इस से कोई मतलब नहीं है तो बता दें आपको केके पाठक अबी कटिहार दोरे पर हैं कल हमने प्रयास भी किया कि हम किसी प्रकार से उनसे पक्ष जाने ले दूसरी बड़ी बात ये है कि जिस प्रकार से शक्षमता परिक्षा को लेकर लगातार शिक्षक विरोध कर रहा है अब शिक्षकों का आरोप ये है कि सरकार और विपक्ष दोनों मिलके मुद्दा को डाइवर्ट कर दी है यानि जो मुद्दा था कि राज कर्मिंग का दरजा इसे शिक्षकों को मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ, सीयम नितीश कुमार ने सदन में कह दिया है कि 10 से 4, यहाँ पर कंफूजन है, कंफूजन यहीं नहीं, केके पाठक कुछ और आदेश दे रहे हैं, मुख्य मंत्री कुछ और कह रहे हैं, और जिले में जो जिला शिक्षा पतादिकारी हैं, या प्रखंड शिक्षा पतादिकारी हैं, वो अलग-अलग तरीके से करवाई कर रहे हैं, कल अगर बात करेंगे कैमूर से, भोजपूर से, जिस प्रकार से शोकोज के साथ-साथ वेतन कटोदी करवाई की गई है, 9 बज़ कर 4 मिनट किवाल, कोई शिक्ष निए करेंगे कर लेकर लोग जानते हैं, बिलकुल, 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 रजनीश, जैसा आप कह रहे हैं, भाई, अब उन पर कारवाई हो ये माँग नहीं है, कारवाई होगी या नहीं होगी, सरकार ये देख लेगी, लेकिन जो मुक्ह junkyard का बयान है, कि शुलों के चाहिए उस सिक्षकों के हित में भी है अधिकारियों के हित में भी और छाटों के हित में भी है आप हमारे साथ बने रहे हैं अब जरा एक बर अपने दश्कों को बता दें कि केके पाठक के बड़े फैसले क्या कुछ हैं और क्यों है केके पाठक बेहार के लिए ज़रूरी है स्कूल से गायब रहने वाले सिक्षकों पर देखिए शिकंजा जो है उनकी तरब से कसा क्या कि आप गायब नहीं रह सकते हैं स्कूलों में पहले वाले बच्चों के परिजनों का अकसर इस तरह की सिकायते उनकी आती थी कि भाई टीचर उसकूल आते ही नहीं है बच्चों को पढ़ाते ही नहीं है यह शिकायत आए दिन लगतार जो बढ़ रही थी और ऐसे में केके पाठक ने सिक्षकों के वेतन में कटौती करने का आदेश ने दिया अगर कोई टीचर बिना कारण बताय स्कूल से गायव रहता है तो उसकी सेलरी कट जाती है देर से पहुँचने पर सिक्षकों के वेतन को काटा जाता है साथी मोटिस भी जारी हो जाता है कि अब स्कूल से अगर आप गायव रहेंगे तो फिर उसके बाद कारवाई भी आप पर होगी सिक्षकों के ट्रांसफर और प्रतिन्यूक्ती पर रोक पहले जो प्रतिन्यूक्ती अपने मन पसंद वाली जगों पर होती थी वो भी अब मुश्किल हो गई अब वो संभो नहीं होगा, कहके पाठक नहीं बिहार के सिक्षकों के तबादले और प्रतिन्यूक्ति पर रोक लगाकर लापरवास सिक्षकों के मनसूबे पर पानी फेड़ दिया, नए सिक्षकों को पहले अब अनिवारे कर दिया गया कि आपको गाउं में ही बच्चों को जाकर अध्यापन कराना होगा, पढ़ाना होगा, बेयार में BPSC के जरीए देखी बड़ी तब्दीली जो है वो लाई गई कि BPSC के जरीए सिक्षकों की जो नई भरतियां है वो शुरू की गई, यानि कि क्वालिटी पर फोकस किया गया, न्युक्ति पाने वाले सिक्षको पहले कुछ साल राज के गाउं में जाकर बच्चों को पढ़ाना है, उन्हें लिखाना है, उन्हें सिक्षित करना है, विकास कोश में जमार राशी जो है, वो अब आपको स्कूलों में खर्च करने की अनिवार्यता सुनेशित करती गई, ब्रहर शिक्षा विभाग स्कूल उन्होंने कहा कि विद्यालियों में चात्र कोश और विकास कोश में जमा रुपए खर्च नहीं होते हैं तो उसे वापस सरकारी खजारे में जमा किया जाए। चाचों की उपस्तिती पर केके पाठक जो हैं वो सक्त नजर आए। आपने देखा होगा कि अगर तीन दिनों तक स्कूल से आप अनुपस्तित रहते हैं तो आपको एक नोटिस जाता है उसके बाद 15 दिनों तक लगतार अनुपस्तित रहे तो फिर नाम काट दिया जाता है। अब तक हजारों स्टूडिन्स के नाम जो हैं इस नियम के तहत ही काटे गए और कई ऐसे स्टूडिन्स थे जो की सरकारी योजनाओं का लाब तो जरूर ले रहे थे लेकिन स्कूल नहीं पहुंच ते थे और बड़ी ख़बर इस वक्त आपको बताते चलें स्कूल की टाइ एक्षिन है उसकी शुरुआत हो चुकी है जी यहां केके पाठक के आदेश के बाद कारवाई की शुरुआत कर दी गई है केके पाठक भोजपूर डियो ने एक बड़ी कारवाई की है जिसमें जो लोग समय पनी ही पहुंचे उनके वेतन को रोका जारा काटा जा रहा है स्कूल की टाइमिंग को लेकर यह बड़ा एक्षिन जो है वो लगातार देखने को मिल रहा है हमारे सेउगी रजनीश भी हमारे साथ लगातार बने हुए रजनीश है चुकि शिर्फ के के पाथक कहने बें यकीन नहीं रखने है जो उनका अदेश है जो उनका निर्देश है तो जैसे एक पत्थर की लखीर हो जाती है, उसका पालन करना अनिवारिय हो जाता है और वो तुरंट इंप्लिमेंट भी हो जाता है, उसका एक्शन नज़र आना लगता है, यही वज़ा है कि कोईलवर में हैड मास्टर के वेतन को रोका गया, 9 बच कर 4 मिनट, मतलब आप 4 मि हो जीए, यह निवारिय है, देखिए यहाँ पर हम कहना चाहेंगे कि 9 बच कर 4 मिनट नहीं है, बलकि निरिक्षी पतादिकारी जो है, उन्हें 8 बचे ही, तमाम इसकोलों में पहुच जाना है, और वहाँ पर 8 से 9 के बीच में, वो नजर रखेंगे, और 9 बच कर 1 मिनट भी अगर हो जाता है, तो केके पाठक का आदेश है, कि तुरंत जो है, उनकी वेतन कटोती का कारवाई किया जाए, इसके अलाबा, जिस प्रकार से केके पाठक जो है, जब से ज्वाइन किये हैं, बता दें आपको इसे पहले भी ACS हुआ करते थे, लेकिन आम लोगों को ये पत के साथ ही इन्होंने टार्गेٹ रखा कि हर एक तारीक को सेलरी मिल जानी चाहिए, यही शिक्षक हैं जिनको सेलरी मिलने में छे महिनेा और साथ महिने लगते थे, हम लोग खवर चलाते थे, आज की तारीक में किसी भी सिक्षक के акाउंट पर पांस तारीक नहीं होता है, एक प्रकार से मुख्यमंत्री खुद आकर सदन में कहते हैं कि दस से चारी स्कूल का समय हो गया है इसके बाद जब बदलाव नहीं होता है तो निश्यत रुप से विपक्ष को मुद्दा मिल गया है और अपोजीशन लगातार अब वर्खास करें कि मांग करा है यह कंफ्यूजन दूर होना चाहिए और जल्द दूर होना चाहिए कि आखिर सिक्षकों के पहुँचने के लिए सही वक्त क्या डरधारित किया गया है वो वक्त जिसको सिक्षक भी फॉलो करें और स्टूडेंट्स भी फॉलो करें बहुत बहुत शुक्रिया रश्नी से समाम जानकारी के लि अजय को ये,